Yes students, today we are going to discuss the structure of nephron. आज का हमारा टॉपिक है structure of nephron, जो की structural और functional unit है kidney की. Clear? जरा आज में थोड़ा side में रहूंगा, आप जरा इसको बहुत ध्यान से देखिएगा, समझिएगा कितने सारे neat के questions इस से आते कैसे पढ़ा जाता है. सब सब पहले आज के lecture में आपको अपने बोल्ड को इतने पाल्ट को kidney समझना होगा. This is the kidney. Kidney. उपर सो लाइन है, this is the capsule or you can say the outermost covering is called capsule which is made up of fibrous connective tissue. We have already discussed in earlier lecture, in the study lecture. Now, इस board में, capsules के नीचे cortex region start होता है. तो cortex region यहां से लेकर, जहां medulla लिखा हुआ, उसके उपर का सारा region तुमारा cortex है. Listen, capsule उसके नीचे का सारा region, जहां medulla heading पड़ी है, इतने बीच का सारा region आपका cortex है. Then rest is the medulla, नीचे medulla है. Okay, now, सबसे पहले समझते हैं, किडनी में डॉर्सल औरटा से एक single renal artery blood लेकर आती है. यानि किडनी से, किडनी के लिए, जो डॉर्सल औरटा है, उससे एक renal, the branch of renal artery आती है. और वो renal artery, जो कल हम लोगों ने किडनी में concavity देखी थी, हिलम, जो कहला आता था हिलम पार्ट, उस हिलम में ये artery इंटर होती है. इंटर होने के बाद, ये पहुंशती है, renal pelvis region में, medulla part में, जहां पर वो branching कर देती है, और branching करने के बाद, ये branches कहलाती है, efferent arteryol, और ये arteryol, कॉलम आफ बरतनी से पास होकर, कॉल्टेक्स region में पहुंशते हैं, सुनिएगा, किड्नी से डॉर्सल एरोटा, renal artery की सप्लाई करती है, renal artery, हिलम बाले पार्ट से किड्नी में इंटर करती है, बाद में, medulla में पहुंशकर, कॉलम आफ बरतनी से fine branches निकालती है, जिन को कहते हैं, efferent arteryol, ये efferent arteryol, कॉल्टेक्स region में रन करते हैं, और कॉल्टेक्स region में रन करते करते, ये जो कॉल्टेक्स region में नेफरॉन का जो पहला पार्ट है, जो की close end है, double walled है, cup like है, जिसको बोमन कैपसूल कह दिया जाता है, उसमें पहुँचती हैं, और फिर वहां से बहुत सारी अपनी कैपलरीज डिवाइड़ कर देती हैं, और ये कैपलरीज के होती हैं, इलाजमो लाइजिंग, इस्पेशल कैपलरीज, इन कैपलरीज का बेड तयार हो जाता है, ये बेड टफ्ट आफ कैपलरीज कहलाता है, कौन बनाती हैं, एफरोंट आर्ट्रियोल, जिनका अलूमन कैसा है बच्चों, वाइडर है, बाग में, ये बलड दूर कैरी होता है, इस टफ्ट से, और ये जाता है कैरी होकर, इफरेंट आर्ट्रियोल में, मैंने कल भी बताया था, कि किडिनी में बच्चों, इस पेशल टाइप आफ अरेंजमेंट है, जो इफरेंट आर्ट्रियोल आ रहा है, बाकी जगे पर सरीर में, जितनी रश्ट आप जगे पर सप्लाई हो रही है, उसमें डारेक्ट वेंड में जाता है, लेकिन इसमें नहीं ऐसा है, किडिनी में स्पेशल टाइप आफ अरेंजमेंट है, इफरेंट आर्ट्रियोल डल्टी बलड लेकर आया, देखिए मैंने एरो लगा दिया, कॉल्टेक्स रीजन में यहाप पढ़ रहा है, इफरेंट आर्ट्रियोल से जो डल्टी बलड को कहा लाती है, इस कॉन के बिटी में, किसकी कॉन के बिटी है, बोमें कैफसूल की, उसमें आकर क्या बना देती है, तफ्ट आफ कैपलरीज, और उस तफ्ट आफ कैपलरीज को क्या कहते है, ग्लोमी रूलस, यू गाटेट माई पॉइंट, तो ग्लोमी रूलस क्या है बच्चो, टफ्ट आफ कैपलरीज, अब यहाँ से बलड लेकर, बलड को दूर ले जाने का काम कौन करेगा, इफ्रेंट आर्ट्रियोल, यह भी आर्ट्रियोल है, यह भी आर्ट्रियोल है, लेकिन यह इफ्रेंट है, यह दूर ले जा रहा है बोमेंट कैपसूल से, यह बोमेंट कैपसूल की तरफ ला रहा है, यह इंपॉर्टन कॉश्चन है नीट का, इसका लूमें वाइडर है इसका लूमें नेरो है ये कुश्चन है नीट का जो टफ्ट आफ कैपलरीज बनती है वो कहलाता है गलोमी रूलस देखिए मैंने यहाँ पे जी बना दिया इसलिए जो टफ्ट आफ कैपलरीज बनती है इसको कहते हैं गलोमी रूलस और बॉमेंड क एपसूल दोनों को प्लस कर दीजिए तो नेफरान का पहला पाल्ट बनता है जिसको आप कहते हैं मेलफिगन कॉर्प सेल्स या रीनल कॉर्प सेल्स किलियर हुआ तो कॉल्टेक्स रीजन में क्या पाया जाता है नेफरान is the structural and functional unit of kidney in each kidney about 1.2 million nephrons are present लेकिन अगर knowledge के लिए देखा जाए तो 2 lakh nephron होते हैं in case of rabbit and about 2,000 in case of the frog clearly आगे चलते हैं मैंने बताया कि यह तफ्ट बना हुआ है इसको glomerulus कहा गया और glomerulus और bowman capsule bowman capsule क्या है bowman capsule is the proximal closed part of the nephron देखिए बंद है proximal closed part of the nephron which is double wall cup like structure that's why it is known as bowman cup after the name named after the sir william bowman इसी को इनोंने bowman capsule कह दिया तो glomerulus G मैंने glomerulus के लिए G लिखा यहां पर ध्यान रखिए का glomerulus plus bowman capsule form the malphigan corp cells पहला part क्योंकि दो ही part होते हैं ने फ्रॉन के एक renal corp cells कह लिजिए या malphigan corp cells कह लिजिए renal world kidney के लिए यूज हो रहा है renal corp cells कह लिजिए चाहे malphigan corp cell कह लिजिए जो किसका बना हुआ है फिर से सुनिए ग्लोमी रूलस ग्लोमी रूलस क्या है टफ्ट आफ कैपलरीज और bowman capsule का जो पहला part है जो closed part है ने फ्रॉन का जो डवल वाल्ड कप लाइक structure है उसका बना होता है malphigan corp cells किसका बना है ग्लोमी रूलस और बोमन capsule का दूसरा part नेफरॉन का दूसरा part नेफरॉन का start हो जाता है काल्टेक्स रीजन में ही मैंने का था मैडूला के ऊपर की चीज़ जहां मैडूला हेडिंग है आप सारा डाइग्राम से सीखिए वो सब काल्टेक्स रीजन है बच्चों किड्नी का उपर मैंने कैपसूल बना दिया इसलिए अब नीचे वाला मैडूला है खर चलिए तो नेफरॉन में दो part है मैल्फिगन कार्फ सेल कहिए या रीनल कार्फ सेल कह लीजिए दूसरा टीवियूल पाल्ट है अब सवाल यह उठता है कि यह जो टीवियूल पाल्ट है यह ठीक कांटिन्यू होता है बोमें कैपसूल के नीचे से यहां देखिए और जब यह सुरुवात होती है तो नेक री हाइली कांविलेटेट दिख रही है तो इसको कह दिया गया प्राक्सिमल कांविलेटेट टीवियूल ठीक है इसी तरीके से एक कांविलेशन और होगा जिसको कहेंगे डी सी टी मीन्स डिश्टल कांविलेटेट टीवियूल ठीक है तो देखिए ना कॉल्टेक्स रीजन में tubule part का भी part आगया कौन कौन से टिवियल के part है PCT DCT किस में आरहे बच्चो cortex region में cortex तो ऊपर वाला मैंने का बोल्ड पूरा kidney है आज तो ऊपर वाला region क्या हुआँ cortex तो उस में क्या है PCT और DCT proximal конvulated tubule and digital convulated tubule थोड़ा सा वक्त देते हैं इस टीवलर पार्ट में जो कालटेक्स रीजन में है सुनियागा बच्चों आप ने देखा था यह जो बोमेन कैप्सूल था इसके बारे मैं भी दो मिनट में बात करता हूं यह जो बोमेन कैप्सूल था इसमें जो ब्ल moralis थी comedic pearl XL में mark जिन जिनमें एक फैनिश्ट रहा थे, पोर्स थे, नमरा पोर्स इस नेर अबाट 1000, and the size is 7200 नैनो मीटर, ठीक है, तो एक तो मेंब्रेन एंडो थीलियम बन गई, ब्लेट केपलरी की वही जो टुफ्ट में, गलोवी रूलस में है, दूसरा जो नीचे है, यह बेसमेंट मेंब्रेन है, इस इस नोन अज बेसमेंट मेंब्रेन, मैंने देखे, इसमें बी-म लिख दिया, यानि second, first filtration membrane is the endothelium of blood capillaries, second filtration membrane which is involved in the ultrafiltration is the Bowman capsule, is the basement membrane, and then the Bowman capsule, the inner layer is called visceral epithelium, यह visceral epithelium कहलाती है, यह spatial cells है, जिन में देखे, मैंने ऐलोव कलर से दिखाया है, इसमें बच्चों foot-like process है, यह foot-like process के कारण, इनको कहते हैं podocytes, क्या कहते हैं, पोडोसाइट्स, लीजिए मैंने यहां लिख दिया, पोडोसाइट्स, clear, नाउ, यह पोडोसाइट्स में, जो foot-like process है, मैंने कल डिसकस किया था, इनमें inter-digited है, जिसके कारण slits बन रहे हैं, यह slits, ऊपर वाला यह नीचे वाला, यह जो slits बन रहे हैं, इनहीं कोई बच्चों कहते हैं, filtration pore या slit pore, तो filtration pores और slit pores किसमें बन रहे हैं, जो inner वाली visceral epithelium है, outer वाली तो parietal epithelium है, this is the parietal epithelium, this is parietal मैंने लिख दिया, और यहां मैंने epithelium लगा दिया, this is the outer, and this is the visceral epithelium, this is inner, bowman capsule मैं, inner visceral epithelium, पिछले lecture मैं मैंने पूरा detail मैं बताया था, ठीक है, तो endothelium of blood capillaries, of this glomerular stuft, basement membrane, and the inner visceral epithelium, means that special podocyte cells, यह तीनों मिलकर, बनाती हैं हमारी filtration membrane system, यह हमारा membranous filtration system बनाती है, जिससे filters निकलता है, जिससे urine बनने के लिए filter आता है, और आकर इस capsule में इखटा हो जाता है, अब इसको नाम दिया जाता है, इसको नाम दे देते हैं, capsular fluid, और यह कहनें से capsular filtrate, क्या बोल देते हैं इसको, capsular filtrate, किससे होकर आ रहा है, छोटे-छोटे से जो slits हैं, क्यों slits हैं, क्योंकि यह जो podocytes cells हैं, they are arranged intricate manner, which manner, intricate, I-N-T-R-I-C-A-T-E, इस intricate manner के करण, arrangement के करण, यहाँ पर छोटे-छोटे से आपको slits दिख रहे हैं, यह, these are known as filtration poor, जिनका size कितना है, 20 to 30 nanometer, इससे क्या होता है, कि जो भी है, जो भी dulty blood आया है, उससे जो filtration हो रहा है, जो filtrate, filter out होकर आ रहा है, कौन से तीन membrane से, endothelium of tuft of blood capillaries, basement membrane, and spatial inner visceral epithelium, जिनको कहते हैं, podocyte cells, यह तीनो membranes involved हो रही हैं, filtration में, देखिए, yellow वाली endothelium, बीच में basement मैंने लिख दिया, नीचे podocyte, इन से जो filtrate निकल के आ रहा है, उसमें plasma protein नहीं है, means that protein less plasma आ रहा है नीचे, पहला नीचे का question, कि जो ultra filtration process है, जो bomen capsule में हो रही है, जो bomen capsule coltrix region में है, जिसमें endothelium आ, blood capillaries, basement membrane, and inner visceral epithelium, special podocyte layer, काम कर रही है, जिससे की filtration, filtrate छन छन के बाहर आ रहा है, उसमें plasma protein नहीं है, यानि protein minus plasma आ रहा है, उसमें plasma से protein नहीं आ रही है, clear बात हो गई, plasma protein नहीं आती है, मेरे इस बहुत तेज ध्यान दीजिएगा, आप ले देखा, यह जो basement membrane होती है, now, in between this basement membrane, this is some dense area in the center, and this is known as lamina densa, क्या कहलाता है, lamina densa, L से lamina समझे, densa समझ लीजिए, यहाँ पर dense, now, यह आपको जो dense portion दीख रहा है, basement membrane में, this is known as lamina densa, and both the site of lamina densa, आप देख रहें कुछ ऐसा area है, जो उतना dense नहीं है, this is known as lamina rara, यह lamina rara कहलाता है, तो basement membrane हो, चाहे endothelium membrane हो, चाहे इदर inner visceral epithelium के layer हो, both all these three layers are electro negatively, यह चारों के तीनों के तीनों filtration membrane, electro negative होती है, इसलिए, plasma proteins, इन से बाहर, नहीं निकल पाते हैं, slit pores से, नहीं निकल पाते हैं, इसलिए, जो capsule में, bowman capsule में, जो filter आता है, जिसको आप glomerulus filtrate बोलते हैं, क्या बोलेंगे अब, glomerulus filtrate, वो चंचन के जो बाहर, इन तीनों membrane से आता है बच्चों, उसमें protein नहीं होती है, यानि protein less plasma होता है, clear बात हो गई, यह neat का question था, protein less plasma, आगे चलिए, चलिए, यहां पे तो ultra filtration हो गया, पहला step, urine formation का, मैं next lecture में, mechanism लेकर आऊंगा, पहले आप structure समझिये, अब इसका दूसरा part, nephron का, मैंने पहले का था, क्या का था, कि nephron is consist of two parts, number one is the, malchican corsals, or you can say renal corsals, and number second is the tubules, so now, we will move towards the tubular part, or you can say tubule part of the nephron, लेकिन be careful, मैंने कहा, bold आज kidney है, तो जहां medulla लिखा है, तो medulla नीचे वाले part में, नीचे वाली study medulla की होगी, इसके उपर पूरी cortex की होगी, तो tubular part कहां से start हुआ, answer is the cortex, कौन कौन से part tubule के, जो nephron का दूसरा part है, कौन कौन से part tubules के cortex में आते हैं, ये नीचे का question है, PCT proximal convulated tubule, DCT digital convulated tubules, PCT proximal convulated tubules, DCT digital convulated tubules, and malphigan carb cells, क्योंकि आपसन में इसको दिमाग से नहीं निकालोगे, इन तीनों parts का malphigan carb cells, and tubule के कौन कौन से part, PCT and DCT, अगर question नीच में आता है, tubular कौन कौन से part, answer is PCT, DCT, अब पूरे nephron के कौन कौन से part, तब आप उसको malphigan carb cells को ली जिए, renal carb cells को ली जिए, और बताइए कि malphigan carb cells, आरिक हैं से renal carb cells, जो किसका बना हुआ है, tuft of papillaries, glomerulus, plus bomen capsule, इन दोनों का बना हुआ है, malphigan carb cells, तो malphigan carb cells, और renal carb cells, plus tubule के कौन से part, PCT and DCT, they are found in this cortex region, this cortex region, clear हुआ आईए, अब थोड़ा सा नीट की बात करते हैं, PCT के बारे में पहले, सुनिएगा, this PCT, जो ये PCT होती है बच्चो, इसमें जो cells होती है, उन cells को कहते हैं, simple cuboidal cell, लेकिन ये brush bottled होती है, पहले point, कैसी cells हैं, brush bottled cells, यानि simple cuboidal brush bottled cell, brush bottled cells क्यों हैं, इनमें brushes क्या है ये, ये बच्चो, microvillai हैं, में क्या हैं ये, microvillai हैं, और microvillai किसलिए होते हैं, to increase the surface area for reabsorption, reabsorption के surface area को, increase करने के लिए, microvillai पाये जाते हैं, और ये microvillai किस पाल्ट में होते हैं, टिबूल के, नेफरोन के, तो अब आंसर होगा PCT, और कहीं न देखिएगा, PCT पर ही मैंने बनाया, तो यहीं पर दिमाग अपना रखिएगा, ठीक है, तो PCT में, selective tubular reabsorption, tubules में होता है, नेफरोन के टिबूल पाल्ट में, selective tubular reabsorption होता है, नेफरोन के, malphigan corp cells वाले पाल्ट में, आपका ultra filtration होता है, तो यह तो selective tubular reabsorption वाला function जो है, second जो mechanism होगी, जो मैं आपको कल पढ़ाऊंगा, उसमें देखेंगे, कि जो PCT होगी, वो कौन सी cells की बने होगी बच्चों, आंसर क्या होगा NEET का, simple cuboidal breast bordered, क्यूं होते हैं, to increase the surface area for the absorption, क्लियर हुआ, इस PCT में आपको इस point को याद रखने की चरूरत है, क्लियर हुआ, now PCT में जितने भी filtrates यह जो आता है, glomerulus filtrate जो इखटा हुआ है, जब इस PCT से pass out होता है, तो all the essential nutrients are reabsorbed, सारे essential nutrients reabsorbed हो जाएंगे, glucose, amino acid, fatty acid, these are absorbed by active transport, मेरी इस बात को ध्यान रखना है, तो mechanism मैं पढ़ाऊं, यह NEET का question है, इस PCT में brush bordered, जो simple cuboidal brush bordered cells हैं, उनके कारण reabsorption surface बढ़ जाता है, तो glucose क्या क्या चीज़े होती हैं, सारे essential nutrients reabsorbed होते हैं, जैसे glucose, amino acids, fat, these are reabsorbed by active transport in PCT, active transport word याद रखिये, नीट के लिए, और क्या होता है, 72, 80% electrolytes, 72, 80% electrolytes and water, electrolyte और water भी absorb हो जाते हैं, और water और chloride का absorption जो हैं बच्चों, वो passively होता है, कैसे होता है, passively इस बात को ध्यान रखियेगा, कि PCT में chloride and water का reabsorption जो है, passively होता है, glucose, amino acid, और fat का reabsorption जो है, वो active transport से होता है, बस अभी इतना याद रखिये, क्योंकि आज हम लोग structure पढ़ा रहे हैं, कल काम आएगा, आगे चलते हैं, PCT, जो PCT है, वो continue होता है, tubes के दूसरे part में, जिससे urine जो filtrate है, वो filtrate नीचे की ओर जा रहा है, जब नीचे जा रहा है, तो यानि मतलब descend हो रहा है, यानि यह जो limb बन रहा है, tubule का, अब इसको बच्चों को पढ़ा दो, descending limb, कितना simple है, PCT, tubule का वो part, जो filtrate को कहा छोड़ दे रहा है, descending limb है, क्योंकि नीचे की ओर जा रहा है, तो descending limb, अगर filtrate जब उपर की ओर जाएगा, DCT की तरफ लेकर, जो limb जा रहा होगा, वो ascending limbs, तो PCT से filtrate लेकर कौन आ रहा है, loop off, you said loop off, handle की तरफ, answer is descending limbs, यह नीच है, loop off, handle से DCT पे कौन लेकर जा रहा है, ascending limbs, यह answer है नीच का, और ascending और descending limbs, किसके part हैं, answer is handle loop, answer क्या होगा, handle, loop, अब आप handle loop देख रहे हैं, आपको मैंने दिखा आया, handle loop, आप handle loop देख रहे हैं इस समय, यह मैंने लिखा handle loop, HL मैंने लिख दिया यहां पर, यह देखिए, HL लिख दिया मैंने handle loop, clear हुई बात, तो जो handle loop है, उसके दो part हैं, एक descending limbs, और एक ascending limbs, चलिए थोड़ा descending, ascending में, उपर वाला part जो है, उसकी बात करते हैं, थोड़ी सी, रुकिए गादिरा ध्यान से, यहां पर नीट का question है, आपने देखा, कि loop आफ handle के ascending और descending limbs, kidney के किस part में आ रहे हैं, बोल्ड आज आपका kidney है, तो इसके मतलब मेडूला part में आ रहे हैं, किस में आ रहे हैं, मेडूला part में आ रहे हैं, तो टीविल का वो part, जो मेडूला part में आता है, वो क्या कहलाता है नफरॉन का, loop of handle, और loop of handle की कौन सी दो arm है, जो PCD से filtrate को handle loop की तरफ ला रहे हैं, बच्चों, यानि filtrate नीचे की और move कर रहा है, मेडूला की तरफ move कर रहा है, वो कहलाता है descending limb, और जो loop of handle से, जो hair, head like structure है, you saved है, उस loop of handle से filtrate को आगे उपर की और ascend कर रहा है, DCT की तरफ वो बच्चों ascending limbs है, क्या है, ascending limbs, किलियर हुआ, अब यहां देखिए वच्चों, जो ascending limbs है, आप ने देखा कि मैंने यहां की wall ठिक बनाई, यह thick segment ascending limbs का, फिर मैंने यहां पर descending limbs का, फिर मैंने यहां पर यह thin कर दी, यानि यह thin segmented descending limbs का, क्या कारण है यह thick है, क्या कारण है यह thin है, अभी बाद में बात करते हैं जरा देखिए इसी तरह descending के बाद ascending limbs में बच्चो देखिए ये ascending limbs में ये वाला column ये thick segment है और जो loop of handle के पास में है वो thin segment है यानि loop of handle के पास में जो limbs part होता है near to the loop of handle is thin segmented और ये जो होता है thick segment होता है इतनी बात आपने समझी आपने देखा टीविल का वो part जो medulla में आ रहा है वो handle loop है क्या है handle loop है अब यहाँ पर सवाल आता है कि medulla में क्या क्या part आते हैं तो answer क्या हो गया loop of handle यानि handle loop collecting duct and duct of belly knee जैसे वहाँ malefigan carb cells PCT DCT in cortex उसी तरह NEET ने एक और question पूछा कि medulla में क्या आता है answer is handle loop collecting duct duct of belly knee this is the NEET question okay now बात करते हैं आपके thick segment की बच्चों जो thick segment चाहे descending limbs का हो चाहे ascending limbs का हो आपने देखा इन cells को मैंने बनाया cube-like means that these are known as simple quidal cell मैंने केवल दो बना दी ऐसे करके यहाँ बनी होंगी ऐसे करके यहाँ बनी होंगी clear हो गए इधर भी बनी होंगी तो यह क्यांसी cells है simple quidal epithelium और आप जानते हैं quidal epithelium में जो nucleus होता है वो center में होता है यह इसकी पहचान है ताकि आप lecture के बाद diagram को देखें और आपके दिमाग में print रहे जब आप neat का paper दें ठीक है तो जो quidal cell होगी बच्चों उनका nucleus कहां होगा बैटों center में होगा तो यह simple quidal cells के क्या बने होते हैं बच्चों thick segment किसके descending limbs के भी और ascending limbs के भी अगर कहते descending limbs किदर आती है जो filtrate को loop off handle की तरफ लाए descending limbs जो filtrate को loop off handle से dc tree की तरफ ले जाए ascending limbs और दोनों thick segments ascending or descending or descending or descending कहलो वो किस cell के बच्चों मने होते हैं this is the neat question means that simple quidal मैंने quidal का cu लिख दिया और आगे मैंने लिख दिया ep तो यह दोनों simple quidal epithelium के बने होते हैं और यह वाला क्या था यह क्या था यह तो quidal brush bottled था ताकि reabsorption surface बढ़ जाए और यहां पर important चीज क्या थी कि glucose amino acid fat by active transport reabsorb हो रहा है water और chloride जो है वो passively reabsorb हो रहा है और 70 से 80% water और salt दोनों ही reabsorb हो रहे हैं यानि मतलब यहां तो isotonic condition रहेगी क्योंकि मैं world use कर रहा हूं 70 to 80% electrolyte and water तो 70 to 80 दोनों के लिए लग गया ना ठीक है चलिए बात करूंगा कल mechanism किसम है आगे चलता हूं आगे आगे आप देख रहे हैं बच्चों कि यह जो नीचे थिन सेग्मेंट है जो लूप आफ हैनल के पास में आर्म है थिन सेग्मेंट है इसमें कौन से cells होती है आपने देखा मैंने cells जो है फ्लैट रख दी यानि टाइस की तरह बना दी तो है इनको आप कहसकते है थीज आर फ्लैट्ट इसके मुजल सेल्स यह फ्लैट सेल्स है क्योंकि पुरा नावर llefron epithelial cells का बना हुआ है और कीडिनी मीजो डर्मल-ईन-ई-औरेजिन होती है प्यडिनि क्या है मीजो डर्मल ईन-उर-ईन होती है चलिए आगे चलते हैं देखत तो जो ascending limbs होता है बच्चों उसमें कौन सी cell होती है उनमें होती है flat iscamusle cell, iscamus cells है, flat है, tiles like है और फिर वो दोनो limbs के बीच में क्या चीज़ है जो आपस में connect किये limbs को वो है head, hairpin head like structure that is handle loop किसका part है, neat का question, medulla का part है, clear हुआ now, ascending and descending limbs में जो thick segment है, उसमें कौन सा epithelial है simple cuboidal epithelium, किस चीज़ का question है, neat का question है, clear हुआ PCT में कौन सी cells है, cuboidal, simple cuboidal breast bottled cell है this is the neat question, okay, now, अब एक और चीज़ यहां ध्यान रखने की जरूरत है जो मैं कल भी बताऊंगा, लेकिन आज भी समझीए, जो descending limbs होता है it is permeable for water, permeable for water, लीजिये मैं यहां लिख दे रहा हूँ, water ठीक है, मैंने कहा था, पूरा bold kidney है, इसके मतलब filtrate से जो अंदर आ रहा है उससे water कहां आ गया, medullary interstitial fluid में, medullary, medulla तो पूरा है लाइन के नीचे है, यह पूरा nephron का structure उसके बाहर की जगे क्या है, इंटर इस्टीसियल, तो medulla का तो interstitial part है, उसमें water आ रहा है, क्यों, क्योंकि descending limbs is permeable to water, impermeable to salt, तो जब water आ रहा है बाहर, तो इसके मतलब जो filtrate है, जो descending limbs में चल रहा है, उसका काम है to concentrate the urine, to concentrate the filtrate word अभी यूज़ करूंगा, to concentrate the filtrate, चलिए आगे चलते हैं, अब यह इसके opposite होता है, ascending limbs, इसमें क्या होता है बच्चों, इसमें बच्चों साल्ट सब के लिए permeable होता है, ascending limbs is permeable for salt, impermeable for water, descending limbs permeable for water, impermeable for salt, तो जब साल्ट बाहर ही नहीं आ रहा है, cable water आ रहा है, तभी तो descending limbs में urine concentrated हो रही है, और जब यह ascending limbs में पहुचेगा, तो ascending limbs तो opposite है, impermeable to water and permeable to salt, तो salt निकल गया आएंगे, interstitial fluid में, medallery interstitial fluid में, तो अंदर जो filtrate है, जब साल्ट बाहर निकलेंगे, तो बच्चों क्या होगा, जो urine होगी, water तो नहीं निकल लाना, तो urine जो DCT की तरफ जा रही होगी, वो dilute हो रही होगी, यह neat का question है, क्यों dilute हो रही होगी, कारण आपको पता लग दिया, ascending limbs is permeable for salt, impermeable for water, और descending limbs में क्यों concentrate हो रहा होगा, क्योंकि it is permeable for water and impermeable for salt, loop of animal के कौन से दो part है, descending limbs, ascending limbs, उपर वाले thick segment किसके बने होए है, simple quibadal epithelium के, नीचे वाले thin segment किसके बने होए, flat squamous cells के, आगे चलता हूँ, अब फिर यह ascending limbs आया और DCT में continue हो गया, यानि tubule part ही पढ़ रहा है भी, उपर वाला तो पढ़ चुके हैं, अब tubule part में जो यह DCT है, यहां पर तुम्हें ध्यान रखना है कि DCT पर जो selective tubular reabsorption होता है, उसको कहते है conditional tubular reabsorption, conditional world को मैं कल बताऊंगा तुमको लेकिन तुम्हें अभी याद रखना है कि the conditional reabsorption take place, इस नीट का टॉप को कुश्चन कि the conditional reabsorption take place, the answer is distal conglulated tubules, जहां पर eldosterone hormones के बारे में जानेंगे, जो adrenal cortex reason से secret होगा, जिसका काम होगा sodium ions के reabsorption को increase करना, conditional होगा, कल बात करेंगे, तो यह जो DCT होती है बच्चों, यह कि सेल्स की बनी होती है, आपने देख लिया, यह भी क्यों बाइडल होंगी, क्योंकि आपने center में nucleus देख लिया, clear हुआ, अब चलते हैं आगे, यहां से तो यह काम खतम होगया nephron का, क्योंकि कल मैंने बताया था कि collecting tubules हैं, these are not a part of nephron, यह तो अपनी कई ducts निकाल रहीं, देखिए ना, इतर मैंने निकाली जहां मैंने pointer लगा रहा हूँ, यह ducts different nephron से लेती है connection, ठीक है, आगे चलते हैं, ना, यह जो DCT है, अब यह किस में मर्ज हो जाएंगी, कहां जाकर अपने आपको open करेंगी, यह open करेंगी जाकर collecting duct में, और collecting duct होंगी किस में, medullary premix में, the collecting duct is a tubular part which are transverse are running, within the structure name, need का question, medullary premix, अब यह collecting ducts नीचे आएंगी, जरा देखिए, मैंने थोड़ा सा कैमरा मुझे नीचे करना होगा, मैंने कर दिया, देखिए, अब यह जो collecting ducts हैं, यह नीचे आएंगी, और नीचे आकर किस में open होंगी, duct of baloney में, means capillary duct में, और फिर यह open किस में हो जाएंगी, renal pelvis में, और renal pelvis में जब open होंगी, तो फिर यह किस में हो जाएंगी, यूरेटर में, यूरेटर से इनरी ब्लाडर में, इनरी ब्लाडर से यूरीतरा में, दैन यूरीन पास आउट, किलियर बात ही, यहां पर ध्यान देने की जरुवत है, DCT पर, जो digital convulated, जो की cortex के अंदर है, इसमें conditional reabsorption हो रहा है, किलियर बात हो गई, और जो collecting tributes है, वहां से कुछ यूरिया भी reabsorb होगा, क्या reabsorb होगा, यूरिया, देख लिजिए साइड में, यूरिया भी reabsorb होगा, कल आपको देखने को मिलेगा, ताकि वो, जो medulla का interstitial fluid है, वो fluid की osmolarity को maintain रख दे, to maintain the osmolarity of the interstitial, which interstitial medulla reason is we are arriving here, then the medullary interstitial fluid में, osmolarity, osmolarity maintain करने के लिए, कुछ यूरिया भी reabsorb होगा, collecting tubes से, और collecting tubes open कहां होंगी, ठीकिंग होकर, एक segment में उसको कहेंगे, duct of belliny, जो कहांगी, papillary duct, फिर वो किसमें open होंगी, renal pelvis में, और renal pelvis से बाहर क्या निकलता, यूरेटर, urinary bladder, and then is the urethra, तो आपने देखा, this is the structure of the nephron, which made up of two parts, melfigand corp cells and tubule, melfigand corp cells is made up of tuft of capillaries called glomerulus, and then a double-walled cup-like structure, bowman capsule, इन दोनों का बना होता है, melfigand corp cells, or you can say renal corp cells, and this is the part of cortex region, then, फिर क्या श्टार्ट होगा पीछे से, second part of the nephron, दो ही part का तो nephron बना है, second part of the nephron, जो क्या होगा, tubule part, और tubule में पहले ही convulation देखने को मिल जाएगा, कहलाएगा proximal convolated tubule, दूसरा convulation होगा, digital convolated tubule, तो tubule के कौन से दो part, cortex region में आते हैं kidney के, answer is the PCT and DCT, और अगर पूरे nephron की body में कौन कौन से, पूरी nephron में पूछ ले, तो आप इसको जोड़िये, malphigan corp cells, or you can say renal corp cells, plus PCT of tubule, and DCT of tubule is the part of cortex region, फिर वो पूछे का, medullary region में कौन से tubule के part आ रहा हैं, the answer is loop of NL, क्योंकि इसी के तो दो arm है, जो filtrate loop of NL की तरफ ले जा रहा है, वो descending limbs, जो filtrate loop of NL से दूर DCT की तरफ ले जा रहा है, ascent कर रहा है, filtrate को ascent कर रहा है, उपर चड़ा रहा है, तो ascending limbs, जो DCT में पहुचा देगा, और दोनों की खासियत क्या है, कि DCT जो होगा, जो descending limbs है, loop of NL का, it is permeable for water, impermeable for salt, इसलिए filtrate क्या होगा, जब watery बाहर निकल लाए, interstitial, medullary interstitial fluid में, यह तो पूरे बोल्ड का हिस्सा, interstitial fluid पढ़िए ना, जहां जहां पर बोल्ड का brown color आपको दिख रहा है, clear हुआ, तो उसमें क्या जा रहा है, water, तो filtrate कैसा हो रहा, concentrate, लेकि असेंडिंग में उल्टा है, ascending is permeable for salt, ascending is permeable for salt, impermeable for water, तो यहां पर filtrate जब DCT की तरफ जाएगा, तो वो dilute होगा, क्यूंकि water तो बाहर निकली नहीं रहा है, clear हुआ, दूसरा आपने cell का देख लिया, कि दोनों में ascending और descending के ठिक segment में, ascending links और descending link के ठिक segment में, central में nucleus देखा, बता दिया, simple quidal epithelium, यहां breast water देखें PCT में, बता दिया, simple quidal breast watered epithelium, जिसके कारण reabsorption बढ़ रहा है, जिसके कारण maximum reabsorption PCT में हो रहा है, इन breast water quidal epithelium के कारण, पूरा nephron epithelium का बना हुआ है, आगे चलता हूँ, आगे देखिए, फिर मैंने एक root देखा था, अभी मैंने थोड़ी ज़र पहले आप से बात की थी, कि जो आपका kidney होती है, each kidney receive the renal artery from the dorsal aurita, यानि मतलब अगर बोल्ड आपको दिख रहा है, तो मैंने यहां पे लिख दिया dorsal aurita, और dorsal aurita से आया renal artery, renal artery पहुँची कहां, मैडुला में, कहां से होते हुए पहुची, हिलव से, हिलस से, हिलस, हिलस, जो concavity थी, ध्यान रखना, हिलस से पहुची, pelvis region में, फिर आगे मैडुला में जाकर, fine branches में बदल गई, और fine branches जो थी, वो कहां से, जो आपकी, call tracks region extend था, प्रैमिट के बीच में, करेंगे, अब उपर आईए, यही आर्ट्रियोल्स जाएंगे, और यही आर्ट्रियोल्स जाकर, क्या करेंगे बच्चो, जाकर, call tracks region में, efferent आर्ट्रियोल्स निकलेंगे, और kidney के, नेफरान के, कजो cup like structure है, उसमें जाकर, अपनी capillaries का, टफ्ट बना देंगे, उस टफ्ट को कहेंगे, ग्लोमी रूलस, तो ग्लोमी रूलस में, एंडो थीलियम सेल, जो की फेनिश्ट रा है, वन थाउजंड्स ओपनिंग्स हैं इन में, वन थाउजंड्स ओपनिंग्स हैं, 70 to 100 नैनो मीटर्स की, डियमीटर की, ओपनिंग्स हैं, और फिर बेस्मेंट मेंब्रین है, जिसका सेंटर पार्ट क्या है Jackie, ऍडूमीना देंसा, और लेमिना रेरा, रेमिला रेरा, यह इंटर्नल लेमिला रेरा, यह अक्سटरनल लेमिला रेरा, यह उतना डेंस नहीं है लेकिन जो डेंस जो है बेस्मेंट मेंब्रेन के ताव देंस है और उसके नीचे तीसरी मेंब्रेन से फिल्टर में पाइट ले रही है इनर विसरल अपिथीलियम जिसमें प्रोसेस के कारण पोडो साइड जो कैसी लगी हुए इंट्रिकेट मेंनर में जिसके कारण क्या बने हुए है स्लिट पोर्स या फिल्ट्रेशन पोर्टुर में साइजू ट्वाइन टुट हैट्टी और क्या च्छन के आ रहा है प्रोटीन माइनस पलाज्मा और जो च्छनकाfire एखक्ट आपश्चो और जो या किया कहलाता है वही कहलाता है बोमेन कैफसूल में पाया जाना वाला गलोमी रूलस फिल्ट्रेट और वही फिल्ट्रेट आगे जाएगा टिवियूल पाल्ट में सेकिंड पाल्ट आप दी नेंमान कि अन्हें प्राइब में अपन शप्रान में जहां," पर उनका त्यूबलर स्वहभिशन और पाजाएगा, रूठीन हो जाएगा। कल मैंने बताया था कि युनरी घ्लडर में आच्छी सिवह, ये फिर मैंने ये भी बताया था कि इनरी bladder में जो opening होती है, वो opening two circular spinn Romeo, imetर से govern होती है, उसका क्छिलना, और उस spinnokator में बच्चों, एक outer spinnokator होता है, एक inner spinnokator होता है, जो inner होता है, वो involuntary होता है, और जो outer होता है, वो voluntary होता है बच्चों, यानि external is the voluntary, internal is the involuntary, इस चीज़ का ध्यान रखना मैंने कल ही बोला था, इनरी ब्लेडर में, नीट पूशता है, किलियर बात हुई, इसके अलावा और चीज़े क्या ध्यान रखनी है, कि जिस समय, जिस समय urine पास आउट नहीं होनी होती है, उस समय ये दोनों ही इस निक्टर् होते हैं, they are contract, they are contract, तभी तो urine नहीं पास हो रही है, ये circular muscles के बने हुए specular urinary bladder में क्या है, contract है, और जब mixturation होगा, now they are relaxed, तभी ये relaxed होंगे, इन बातों को ध्यान में रखिये, आज आपने देखा, कि the unit, the structural and functional unit of kidney is nephron, and with the two parts are main, melfiggen core cells, and the teneal part, and within the cortex region, the melfiggen core cells is made up of tuft of capillaries, which is found by the wider lumen afferent altriole, and known as glomerulus, now this glomerulus, basement, the glomerulus, the tuft of blood capillaries, and within the capillaries there are special endothelium frustrated, these are fenestrated, fenestral meaning, openings, these are the fenestrated specialized, elasmosing capillaries, woe or basement membrane, and then is the internal visceral epithelium, the bomen capsule, which are specialized podocyte cells, which are intricate manners, में arranged हैं, जिन से slit pore diaphragm का का काम कर रहे हैं, जिन का site 20 ते 30 nm हैं, जिस से protein minus plasma, चंचन के आका glomerulus filtrate बना रहा है, वो filtrate further आगे चल ला है, आपने देख लिया था, कि यहां पर हो रहा है, क्योंकि descending links permeable for water था, dilute यहां पर हो रहा है, क्योंकि ascending links permeable for salt and in permeable for water था, तो water तो इसको dilute करी देगा, DCT पे आपने देखा था condition reabsorption हो रहा है, neat का question है, यह neat का question है, simple qvadal breast water epithelium, glucose amino acid, glucose amino acid, fatty, fatty fats, these are completely reabsorbed in the PCT by the active transport, यह neat का question है, water and chloride is passively reabsorbed in the PCT, यह neat का question है, now thick segment is made up of simple qvadal epithelium in case of both descending links and ascending links of loop of NL, यह neat का question है, now the means that the DCT is consist of also simple qvadal epithelium and conditioned reabsorption is there, यह neat का question है, PCT, DCT, malphegan core cells, these are the part of the cortex region, यह neat का question है, now DCT is open into the ducts, which is known as the collecting ducts or you can say collecting tubes, these are present in the medullary primates, यह neat का question है, now in the collecting ducts or you can say collecting tubules, now there are some urease, also comes out in the interstitial medullary fluid, यह neat का question है, to maintain the osmolarity of the medullary interstitial fluid, यह neat का question है, now collecting tubules is open into the wider duct of vellumny, यह neat का question है, then these through the papillary duct open into the renal pelvis, यह neat का question है, और renal pelvis से urine, ureator में, ureator से inery bladder में, जहां मैंने आपको circular sphinector भी समझाये थे भी, यह, जन than from eurythera, क्लिर unless you pass out, okay. So, this is all about the nephron structure, until the lecture is based on the structural and functional unit of the kidney. that is nephron where the urine formation will take place in three step, ultrafiltration, then is the selective tubular reabsorption and then is the tubular secretion and these three steps will be continue by tomorrow in the lecture. So, thank you very much. आपने देखा की एक चीज ध्यान से आपने ये भी देखली की इसमें जो efferent arteriol था उसमें fine capillaries बनाई, इनको fine capillaries ये tube के चारों तरफ लगी हुई है red color की, इनको paritubular capillaries जो मैं कल भी पढ़ाऊंगा, paritubular capillaries कहते हैं, ये capillaries सीधे जाकर venule से जुड़कर veins में जुड़ेंगी, यानि मतलब किड्नी के अंदर special arrangement है कि efferent से direct venule नहीं जुड़ा है, efferent से blood को टफ्ट से दूर ले जाने में efferent arteriol है, they are further divided into branches called paritubular, क्योंकि tube के किनारे रहेंगी चारों तरफ, paritubular capillaries और palitubular capillaries जो बच्चों होंगी, जब loop off हैनिल के parallel में आएंगी, जो parallel में होगा paritubular capillaries का part, जैसे ये parallel में हैं इसके, देखिए, जैसे ये paritubular capillaries, रेड वाली, इसके loop off हैनिल के parallel में है, this is known as wasa ricta, this is known as wasa ricta, ऐसे ये आप नीचे भी देख रहें हैं, कि ये वाली जो paritubular capillaries है, loop off हैनिल के parallel में है, this is known as wasa ricta, आप ले एक और चीज़ ध्यान दी, कि अगर bowman capsule, अगर bowman capsule, किसके पास हो, at the junction of cortex and medulla, जैसे ये बना हुआ है, तो ऐसे nephron को कहते हैं, gesta medullary nephron, क्या कहते हैं, gesta medullary nephron, दो तरीके के nephron हैं, किद्नी में, एक gesta medullary nephron, और दूसरे coltical nephron, जो coltical होंगे, उनका capsule लो, और bowman capsule लो, और पूरा जो malphigan body है, उसको यहां बना दो, top of the cortex पर, ऐसे करके, तो उनका जो, PCT, descending limbs, और लूप आफ हैनिल जो होगा, वो केबल आकर, टच करेगा, काल्टेक्स रीजन को, या हलका सा डिप हो पाएगा, मेडूला में, तो ऐसे नेफरॉन, जिनका लूप आफ हैनिल, जरा सा डिप हो, या तच करेगा, काल्टेक्स रीजन को, अब मेडूला तक आते आते, जरा सा ही डिप हो, मेडूला में, जरा सा डिप हो, वो कहलाते हैं, काल्टिकर नेफरॉन, यह तो होते हैं 75 से 85 परसेंट और इन में पैरी टूबलर केपलरी जहें बस वासा रिक्ता जो मैंने कहा था पैरी टूबलर केपलरी जुछ रंस पैललर तूदा लूपा फैनल इस वासा रिक्ता विच एंटेंग दा काउंटर करेंट मेकनिजम और अलसो हैल्प इन मेकिंग दा यूरीन फोर टाइम कंसेंटरेट दन दा इनीशीयल फिल्ट्रेट वह वासा रिक्ता इसमें कॉल्टिकल निवरॉंस में कॉल्टिकल नेफरॉंस में हाईली रिडूज रोता है यह अपसेंट होता है लेकिन बच्चों जो यह आपने श्टड पूल जो था जिसका मॉल्टिकल कॉर्टिक्स वाला पार्ट था वह एड़ी जंक्सन आफ कॉल्टेक्स और मैडूला था इसको कहते हैं इस तरीके के नेफरॉंस को कहते हैं जक्ष्टा मैडूलरी नेफरॉंस जो केवल 15% होते हैं किड्नी में लेकिन इनकी खासियत है कि इ ऩुमनी देपली और इन अईनर मेडूला और व category F ॉ एल दिबल सक्वय के प्रेंट के cable t and loop of hennel is deeply penetrated, deeply penetrated and dip in the medulla. This is the neat question and peritubular capillaries, they are not well. आपने देखा, ज्यादा मैने इसको dense नहीं किया. यानि justa medullary nephron में, justa medullary nephron में, peritubular capillaries जो होती है, they are not much double up. but in case of the this, in case of the this corticals, जिसका की bowman capsules कहां पे, capsules के ठीक नीचे से start हुआ है, इसलिए इसका जो loop of hennel है, वो केबल dip कर रहा है जरा सा medulla में, इसलिए इसको नामी दे दिया गया cortical, cortex reason में यह extend ज्यादा major portion कर रहा है, यह 85% लगवग होते हैं, clear बात हुई, 15% तो यह वाले जो आप study कर रहा थे, जिनका malphegan corp cells जो है, वो border of the cortex of medulla न था, और loop of hennel deeply penetrated inside the medulla था, वासा रिक्टा वेल डबलग था इसमें, इसमें वासा रिक्टा cortical nephron में, जो वासा रिक्टा होता है, अपसेंट और highly reduced, और loop of hennel is just dip, और you can say touch the medulla, तो there are two type of the nephron within the kidney, number one is justa medullary nephron, which is 15% in which paritubular capillary network is not very much developed, but बासा रिक्टा is well developed, and loop of hennel is deeply dip in the medulla part of the kidney, and second, secondary neuron, secondary nephron I am always saying that, Now secondary nephron, women capsule or you can say the maleficant corp cells is situated at the upper just below the capsule and the loop of HANLR you can say is much reduced in size and it only dips in the medulla part, VASA-RICTA is absent or highly reduced in coltical nephron but percentage of coltical nephron is 75 to 85% and the percentage of presence of this juxta medullary nephron is about 15% कल भी इसको लेकर आँगा, आज आपने देखा कि क्या क्या चीजे होती है nephron के structure में, हर cells को देखिये, हर जगे पर जहां मैंने NEET बोला है, बार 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 देखिये, NEET का एक question इससे आता ही है, thank you